Indianoilforbusinessapp से कैसे क्यूआर कोड के माध्यम से Digital payment accept करते हैं, तो पूरा प्रोसेस मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें, साथ में वीडियो को Like कमेंट Share भी कर दें। तो दोस्तों बहुत सारे ऐसे customer होते हैं जो Delivery करते समय online payment यानी Digital payment नहीं करते हैं और रिफिल लेते समय वो Digital payment करना चाहते हैं, तो आप क्यूआर कोड के माध्यम से उनका Digital payment accept कर सकते हैं। तो डिलीवरी बॉय को अपना Delivery boy app open कर लेना है। अगर उस ओपन में कोई प्रॉब्लम आती है लॉगिन आईडी या पासवर्ड में, तो आप Sdms से निकाल के उसको लॉगिन आईडी कर सकते हैं। ओपन कर लेना है। इसके बाद आपके पास अगर customer की इनवॉइस है तो इनवॉइस के लिए क्लिक करेंगे और स्कैन कर लेना है आपको, या फिर आप your task पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे जितनी भी इनवॉइस होंगी ये सारा कुछ यहाँ पे इनवॉइस शो होंगी। तो आपको जिस भी customer का कैश मेमो नंबर से या नेम से सर्च कर लेना है। तो यहाँ पे चलिए customer को हमने सर्च कर लिया है। देखिए यहाँ पे customer की पूरी detail, cash memo number, booking reference number सारा कुछ आ गया है। यहाँ पे आपको कंफर्म Delivery पे क्लिक कर देना है। और देखिए यहाँ पे डीएससी और ओवरराइट का दो ऑप्शन आ रहे हैं। अगर डीएससी है customer की आपके पास तो डीएससी पे क्लिक करेंगे, अगर नहीं है तो ओवरराइट पे करके आप Delivery कर सकते हैं। तो अभी मैं ओवरराइट पे क्लिक कर रहा हूँ। इसके बाद डन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए ऑप्शन आ रहा है कैश का। कैश का तो आपके पता होगा, कैश पे क्लिक करेंगे और उसकी Delivery कंफर्म हो जाएगी। क्विक पे का वीडियो अभी तक मैंने बनाया नहीं है, उसका वीडियो बना दूंगा तो आप देख लीजिएगा क्यू क्विक पे से कैसे पेमेंट करते हैं। और इसके बाद Distributor Wallet से कैसे पेमेंट करते हैं उसका वीडियो ऑलरेडी मैं बना चुका हूं, तो link डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, वहां जाके आप देख सकते हैं। इसके बाद आपको क्यूआर कोड से कैसे करना है, तो आपको क्यूआर कोड पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे देखिए क्यूआर कोड आ गया है और क्यूआर कोड की टाइमिंग जो होती है 59 सेकेंड होती है, ये बदलता रहता है। तो customer का जो मोबाइल है उसको आपको जो भी स्कैनिंग ऐप होते हैं Digital payment स्कैनर ओपन करके स्कैन कर लेना और पेमेंट कर देना है। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और customer के WhatsApp में भेज सकते हैं, वहाँ से भी वो पेमेंट कर सकता है। और चलिए दोस्तों मैं बताता हूँ कि फ़ोनपे पे क्लिक करता हूँ, फ़ोनपे ओपन हो गया, ये देखिए पेज आ गया। और यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर ऑप्शन दे रहा है स्कैनिंग का, इस पर क्लिक करेंगे। दोस्तों जो डिलीवरी बॉय के ऐप में बार कोड शो हो रहा है उसको यहाँ से स्कैन कर लेना है, online payment कर दे। दोस्तों अभी मैंने जो स्क्रीनशॉट लिया था उस पर क्लिक करके मैं पेमेंट कर सकता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने स्क्रीनशॉट था उसको स्कैन कर लिया है, बिल रेट है वो शो हो रहा है। अब यहाँ से आप पेमेंट कर सकते हैं। तो जिस भी बैंक से आप पेमेंट करना चाहते हैं उसको क्लिक कर लेना है और सेंड पे क्लिक करेंगे और पेमेंट कर सकते हैं। दोस्तों इस तरह से आप Digital payment रेटिंग बढ़ा सकते हैं क्यूआर कोड के माध्यम से। अगर इसमें कोई प्रॉब्लम आती है तो आप WhatsApp group पे ज्वाइन हो सकते हैं, उसकी link डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और ऐसे ही वीडियो के लिए Subscribe करिएगा Sameerpk Tech को। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में कुछ और कमाल का होगा, तो बने रहिए मेरे साथ और देखते रहिए Sameerpk Tech को। Thanks for watching.